Hindi trading book summary, secret on Fibonacci trading book summary में आज बारी है पार्ट फोर की और ये हमारा आखिरी पार्ट होने वाला है। मतलब ये बुक आज हमारी कंप्लीट हो जाएगी। हमने केवल चार पार्ट्स में इस बुक को कंप्लीट कर दिया है। आप लोग इतना सपोर्ट दिखाते हैं, उसी की वजह से ये पॉसिबल हो पाता है और हमको यहाँ पर मोटिवेशन मिलता है कि हम ऐसी बुक समरीज आपके लिए लाते रहें। तो आज के इस पार्ट में हम सीखने वाले कि भाई fibonacci tool को आप इलियट वेव से कैसे कंबाइन करके अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, मतलब अपनी ट्रेडिंग एक्यूरेसी को और ज़्यादा यहाँ पर आप बढ़ा सकते हैं। तो इलियट वेव के बारे में कुछ लोगों को पता होगा और कुछ लोगों को नहीं पता, बट मैं आपको बता दूँ बहुत ज़्यादा इफेक्टिव टूल है ये इलियट वेव। दोस्तों टूल नहीं, ये एक मार्केट की साइकोलॉजी है, कैसे मार्केट यहाँ पर वर्क करता है। तो यहाँ पर अभी तक हमने काफ़ी कुछ सीखा है fibonacci tool की मदद से, हम टारगेट, स्टॉप लॉस, एक्सटेंशन सब यहाँ पर हम मोस्ट ऑफ सीख चुके हैं। और यहाँ पर एक और यहाँ पर अपने अध्याय हम ऐड करने वाले हैं इलियट वेव को कैसे कंबाइन करना है fibonacci tool से। तो दोस्तों पहले हम थोड़ा सा इलियट वेव के बारे में जान लेते हैं कि भाई इलियट वेव है क्या। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि देखो आपको पता है मार्केट हमारा कभी भी एक सीधी लाइन में नहीं जा सकता, ऐसे नहीं जा सकता, या ऐसे कभी जा सकता है मार्केट, कभी नहीं जा सकता। मार्केट जाएगा फिर थोड़ा सा करेक्ट होगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर थोड़ा सा करेक्ट होगा, फिर थोड़ा सा ऊपर जाएगा। तो ये एक वेव के फॉर्मेशन में मार्केट ऊपर जाता है और यही इसी को नाम दिया जाता है दोस्तों यहाँ पर इलियट वेव्स। तो दोस्तों जो भी हमारा अप ट्रेंड का चार्ट होता है वो कुछ इस टाइप से ही परफॉर्म करता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी मार्केट एक ट्रेंडिंग होता है, मतलब अगर मार्केट ऊपर जा रहा है अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में, तो वो पूरी एक फॉर्मेशन में जाता है। अप ट्रेंड होगा तो इस टाइप के फॉर्मेशन में ऊपर जाएगा और डाउन ट्रेंड में होगा तो कुछ इस टाइप के फॉर्मेशन में जाएगा। ठीक है, तो ये कोई आपको बताने की ज़रूरत है नहीं, ये कॉमन है। तो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि जब भी मार्केट हमारा ऊपर जाता है तो पाँच के सेट में जाता है, मतलब मार्केट क्या करेगा, पहले इम्पल्स करेगा, इम्पल्स मतलब ऊपर जाएगा, फिर एक सर्टेन पॉइंट तक वो करेक्शन देगा। ठीक है, फिर मार्केट इम्पल्स करेगा, ऊपर जाएगा, फिर एक सर्टेन पॉइंट तक करेक्शन देगा और फिर हमारा मार्केट ऊपर जाएगा। तो दोस्तों जो ये हमारा ऊपर जाने का प्रोसेस है ये, ठीक है, इसको बोलते हैं हम क्या, इम्पल्स। क्या बोलते हैं हम दोस्तों इसको, इम्पल्स। ठीक है, और जब मार्केट हमारा करेक्ट होता है नीचे की तरफ, इसको बोलते हैं हम करेक्टिव। ठीक है, तो जैसे कि नाम को पता लग रहा है, जब मार्केट नीचे आता है तो उसको करेक्टिव नेचर बोलते हैं, और जब मार्केट हमारा ऊपर जाता है तो उसको हम इम्पल्सिव नेचर बोलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट इस वेव में इसने जब ऊपर गया तो इसको इम्पल्सिव बोला गया, और जब मार्केट थोड़ा सा नीचे करेक्ट गया फिर उसको करेक्टिव वेव बोला गया, और फिर से इम्पल्स, फिर से करेक्टिव और फिर से इम्पल्स। तो दोस्तों ये हमारी वेव जो हमारी इलियट वेव है इसका थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक है। ठीक है, तो यहाँ पर ये इस तरीके से मूव करता है। तो ये आप देख सकते हैं, मैंने आपको यहाँ पर दिखाया इम्पल्सिव करेक्टिव, एक तरीके से नहीं जाता। अब हम यहाँ पर और थोड़ा सा आपको बेसिक बता दें कि दोस्तों जब भी मार्केट हमारा आ, क्या होता है, मार्केट हमारा ऊपर गया, तो अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो पाँच, ऐसा बोला जाता है कि पाँच वेव्स को आ, आ, पूरा एक बुल रन या जो भी एक मूव है या शॉर्ट टर्म मूव है जो भी है, वो पांच वेव्स को मिल के मार्केट ऊपर जाता है। और जब ये पांच वेव कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद करेक्टिव देता है तीन वेव में, ठीक है। वो मैं आपको बताऊंगा कैसे। दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर एक चार्ट है जिसमें इन्होंने आपको यहाँ तक इस जहाँ मैं पहला वाला रेक्टेंगल बना रहा हूँ लेफ्ट पे, ये हमारा एक आपको दिखाया गया कि शॉर्ट टर्म यहाँ पर मार्केट ऊपर गया, मतलब एक तरफा ऊपर गया, तो ये पूरा एक वेव के फॉर्मेशन में गया, मतलब यहाँ से ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो से वेव स्टार्ट कर दिए वन तक, तो ये हो गया हमारा पूरा, ये हो गया हमारा क्या हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारा इम्पल्सिव, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने टू पॉइंट तक करेक्ट किया, तो इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, इसको बोलेंगे हम करेक्टिव। उसके बाद मार्केट फिर एक और स्विंग हाई बनाता है, एक और वेव बनाता है, इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, इसको बोलेंगे हम इम्पल्स। और मार्केट फिर हमारा एक करेक्टिव मूव देता है नीचे की तरफ, इसको बोलेंगे हम दोस्तों क्या, इसको बोलेंगे हम करेक्टिव। फिर मार्केट ऊपर को मूव देता है, इसको क्या बोलेंगे हम दोस्तों, इम्पल्सिव, ठीक है। तो मार्केट हमारे पाँच के सेट में अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर पाँच के सेट में मार्केट हमारा ऊपर गया, वन, एक minute, zero one two three four five, तो ये हमारी पाँच के वेव में आगे गया। पाँच जब वेव इसकी कंप्लीट हो जाती है तब मार्केट हमारा नीचे आना होता है, तो वो आता है तीन के फॉर्म में, मतलब आ, पहला ज़ीरो से ए, फिर मार्केट हल्का सा ऊपर जाएगा बी, और फिर एक और करेक्टिव नेचर देगा नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये हमारा इलियट वेव है। तो आप इसको ज़्यादा यहाँ पर त, मतलब थोड़ा सा आप ज़्यादा कंफ्यूज मत होना, मैं आपको बस एक मार्केट का कैरेक्टर बता रहा हूँ, मार्केट कैसे ऊपर जाता है। fibonacci tool को हम ऐसे ही यूज़ करेंगे, ठीक है ना। आ, आ, कुछ लोगों को टिपिकल लग रहा होगा, हाँ, बट आपको टिपिकल थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बताया गया कि ए बी सी ये होते हैं हमारे काउंटर ट्रेंड होता है, मतलब जब मार्केट एक अच्छा सा एक अच्छा मूव दे देता है उसके बाद एक काउंटर ट्रेंड भी आना चाहिए मार्केट में, तो वो तीन फॉर्म में आएगा ए बी सी में, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको लेफ्ट में आपको दिख रहा होगा, इसके फॉर्म में वो हमारा काउंटर ट्रेंड आता है, ठीक है। अब यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक बता दी। अब यहाँ पर कुछ इसके रूल होते हैं इस वेव के भी कि भाई जो हमारी जो हमारी वेव होती है वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है, तो ये वेव वन हो, आ, अगर जैसे यहाँ पे हमारा वन लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या है, ये हमारी वेव वन है, ये वेव टू है, ये वेव थ्री है, ये वेव फोर है, ये वेव फाइव है, ठीक है। अब दोस्तों कुछ रूल्स हैं वो मैं आपको बता दूं कि जो वेव टू है, वेव टू कभी भी हमारी इसके नीचे नहीं जानी चाहिए, स्टार्टिंग ऑफ वेव वन के नीचे नहीं जानी चाहिए। और वेव, वेव हमारी जो फोर है, जो फोर है वो कभी भी हमारी वेव वन का जो हाई है उसके पास तक नहीं जानी चाहिए, ठीक है। और एक और रूल है, जो वेव थ्री होती है वो कभी भी शॉर्टेस्ट नहीं होनी चाहिए। तीन वेव है हमारे पास, वेव वन, वेव थ्री और वेव फाइव, तो इसमें वेव थ्री जो है वो कभी भी शॉर्टेस्ट नहीं होनी चाहिए। दोस्तों मैंने इससे पहले भी आपको यहाँ पर इलियट वेव के बारे में थोड़ा सा बताया था। कमेंट करना अगर इलियट वेव के बारे में आपको पूरी नॉलेज चाहिए तो बहुत अच्छा मेरे पास कंटेंट है इसका, मैं आपको यहाँ पर डिलीवर कर सकता हूँ, ठीक है। वो केवल इलियट वेव के ऊपर ही है दोस्तों, ठीक है। तो ये कुछ इसके बेसिक रूल थे, मैंने आपको बता दिया करेक्टिव के लिए। वैसे ही जब एक काउंटर ट्रेंड होगा तो यहाँ पर जो हमारा ये वेव है, कौन सी वाली, ये वाली वेव, कौन सी, बी वेव, वो कभी भी हमारी इसके हाई के ऊपर नहीं जानी चाहिए, और ये भी हमारा जो ये सी वेव है ये हमेशा इसके नीचे जानी चाहिए, तभी हम काउंटर ट्रेंड हमारा वैलिड होगा दोस्तों, ठीक है। अब हम थोड़ा सा आगे, how to combine, अब हम देखेंगे कि भाई fibonacci को टूल को हम वेव के इसके साथ कैसे आ, मतलब यहाँ पर ऐड करेंगे। तो दोस्तों वेव वन जब स्टार्ट होती है किसी भी ट्रेंड के बाद तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है किसी भी ट्रेडर के लिए वेव वन को आइडेंटिफाई करना, ठीक है। जब एक वेव बन जाती है, ठीक है, मतलब स्विंग यहाँ से मार्केट स्टार्ट हुआ और यहाँ तक गया, तो ये एक हमारी वेव बन गई, तो यहाँ से हम अपना fibonacci tool ड्रॉ कर सकते हैं। जब ये ज़ीरो से लेके कई यहाँ तक गई, तो अब पहले वेव में तो हम ट्रेड नहीं लेंगे, फिर हम वेट करेंगे किसका, करेक्टिव, कितना मार्केट करेक्ट करेगा, तो मतलब वेव टू का हम वेट करेंगे। ये हमारी वेव टू हो गई ना, तो यहाँ तक का हम वेट करेंगे। तो अब यहाँ पर डिपेंड करता है भाई ये मार्केट हमारा कितना करेक्ट करेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो इसके कुछ सेवरल रूल होते हैं, तो मोस्ट ऑफ यहाँ पर पचास, सिक्सटी सेवन, सेवेंटी एट पॉइंट पर परसेंट तक यहाँ पर मार्केट करेक्ट करेक्शन दे सकता है। मतलब जो हमारी वेव वन गई थी इसका, इस ट्रे इसका ज़ीरो से लेके हमारा मार्केट कितने भी पॉइंट तक करेक्टिव दे सकता है, बट मोस्ट ऑफ बोला जाता है कि थर्टी एट परसेंट से मार्केट रिट्रेस कर जाता है, बट वो सेवेंटी एट तक भी यहाँ पर दे सकता है, कोई नई बात नहीं है। फिर वेव टू एंड वेव फोर, अब दोस्तों वेव टू और वेव फोर कौन सी है दोस्तों, वेव टू है दोस्तों ये वाली, मतलब करेक्टिव वेव्स, ठीक है, वेव टू वेव फोर दोस्तों ये है हमारी रिट्रेसमेंट वाली। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात हमेशा ध्यान रखना, जब भी मार्केट हमारा इस वे में मार्केट जाएगा, कोई सी एक वेव थोड़ी सी क्या होगी, कॉम्प्लिकेटिव होने वाली है। मतलब यहाँ पे इनमें मैं आपको बताऊं, एक वेव यहाँ पर कोई सी कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लिकेटेड होने वाली है, या तो ये वाली वेव, वेव टू या ये वाली वेव, क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा परेशान किया जाएगा भाई ट्रेडर्स द्वारा। तो हमेशा ध्यान रखना कि अगर ये वेव बिल्कुल सिंपल बन गई तो वेव जो फोर है ये आपको यहाँ पर थोड़ा सा परेशान करने वाली, स्टॉप लॉस वगैरह हिट हो सकते हैं आपके, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये भी एक ऐसा ही करेक्शन देती है। मीनवाइल अब दोनों इसमें से एक बात है, दोनों में से जो करेक्टिव देगी एक बड़ा करेक्शन कोई सी एक वेव यहाँ पर दे सकती है, बट वो हमको रूल फॉलो करने के इस इसके लेवल के नीचे नहीं जानी चाहिए और ये वाली वेव हमारे इसके पास नहीं आनी चाहिए। तो आपको रेडी रहना है कि भाई मार्केट हमारा किसी भी लेवल तक करेक्ट हो सकता है, या 78 का लेवल हो या 38 का, पर जितना शैलो रिट्रेसमेंट होगा, मतलब जितना कम रिट्रेसमेंट होगा उतना यहाँ पर मार्केट ऊपर की तरफ चलने वाला है। ये हम पिछले चैप्टर्स में सीख चुके हैं।
ठीक है। तो wave three is normally the longest है। मैं हम पहले ही बता दें कि जो वेव थ्री होती है वो सबसे बड़ी सबसे बड़ी वेव होती है जनरली। मतलब देखो पाँच वेव बनी, ये मतलब तीन वेव का फॉर्मेशन है, एक दो तीन, तो जो सबसे बड़ा जो ट्रेंड होगा वो ज़्यादातर ज़्यादातर करके वो वेव थ्री में ही आने वाला है दोस्तों, ठीक है ना। ये एक यहाँ पर इसका रूल होता है। उसके बाद अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि भाई कि थोड़ा सा रूल हम यहाँ पे भी समझ सकते हैं। दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये वेव वेव वन है हमारी, ये वेव वन हो गई, ठीक है। ये हम हमको डाउन ट्रेंड का यहाँ पर चार्ट दिया जा रहा, तो यहाँ से वेव हमारी स्टार्ट हुई, उसके बाद मार्केट करेक्ट करता है वेव टू तक, ठीक है। वेव टू तक करेक्ट करता है, डीप रिट्रेसमेंट हो गया, मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ये वेव का हाई ये है, ये हाँ ये पॉइंट वेव का हाई ये है, तो यहाँ तक इसने करेक्ट दिया, तो लगभग लगभग ये 78.6 लेवल तक यहाँ पर आ, करेक्ट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको एंट्री मिलती है कहाँ, यहाँ पे इस पॉइंट पे, किस पे, यहाँ पर एक बुलिश बियरिश इंगल्फिंग पैटर्न बनता है और यहाँ पर आप ट्रेड ले सकते हैं। उसके बाद आपकी वेव स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पर वेव थ्री यहाँ पर आपको मिला। उसके बाद मार्केट फिर से एक हल्का करेक्शन देता है और मार्केट टक से वेव फाइव बना देता है। तो यहाँ पर हमने देखा हमको तीन में से मतलब एक वेव एक्सटेंडेड वेव मिलने वाली है, मतलब तीन वेव हैं ये, इनमें से एक वेव बहुत बड़ी मिले वाली मिलने वाली है, को एक बड़ा मूव मार्केट में आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि ये जो ये वाली जो यहाँ पे जो हमारा कर, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हुआ वो बहुत शैलो हुआ, बहुत कम हुआ है। तो ये हमारा देखो पहला एक रिट्रेसमेंट ज़्यादा हो गया तो दूसरा नहीं होने वाला, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर वेव टू, अब यहाँ पर वेव थ्री के बारे में अब हमने वे पिछले चैप्टर्स में भी हमने आपको बताया कि भाई कि आपको किसी भी ट्रेड का यहाँ पर टारगेट कैसे सेट करना fibonacci tool की मदद से आप जाके देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मोस्ट ऑफ बोला जाता है कि जब हमारा मार्केट जैसे कि बोला वेव थ्री हमारी लंबी होती है तो ज़ीरो वन टू और दोस्तों दोस्तों जो थर्ड जो थर्ड का जो टारगेट हो सकता है वो two sixty one point eight percent का भी हो सकता है, ठीक है। तो वो कैसे निकालते हो हमने पिछले चैप्टर्स में आपको बता दिया। जैसे कि यहाँ पर अब इस चार्ट को देखिए, वेव हमारी यहाँ से स्टार्ट होती है, वेव वन, ठीक है, वेव स्टार्ट होती है, फिर एक करेक्शन देती है 61.8 लेवल तक का, ठीक है। यहाँ पर enter the trade at the close of the long bullish, अब यहाँ पर एक बुलिश कैंडल बनती है और यहाँ पर हम एंट्री लेते हैं। उसके बाद देखिए मार्केट हमारा, हमने बोला था कि जब यहाँ पर हम इसका एक्सटेंशन निकालें, हमने बोला था या तो वेव टू या वेव फाइव बड़ा मूवमेंट देगी, तो वेव सॉरी वेव थ्री या वेव फाइव, तो वेव थ्री के चांसेस ज़्यादा हैं। तो यहाँ से आप टारगेट एक्सटेंशन का यूज़ करके देख सकते हैं कि मार्केट ने 261 के लेवल तक मार्केट हमारा गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्लोज द ट्रेड है 261.8% with risk reward of one ratio seven. तो यहाँ पर आप रिट्रेसमेंट की मदद से वेव एनालिसिस भी यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप इलियट वेव का फॉर्मेशन भी आप देख सकते हैं, wave one correction, wave three correction, wave five, ठीक है। तो यहाँ पर आपने हमने दोनों को यहाँ पर कंबाइन कर दिया दोस्तों। उसके बाद वेव फाइव, तो वेव फाइव हम एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई ज़्यादा दूर नहीं जाती जो हमारी वेव फाइव होती है, मतलब कौन सी वेव फाइव वाली। बट अगर वेव टू वेव थ्री लंबी नहीं है, वेव वन लंबी नहीं है, तो वेव फाइव पक्का लंबी होने वाली है, ये हमेशा ध्यान में रखना दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर हम एक तरीका और बता सकते हैं वेव फाइव के डिस्टेंस को कवर करने का, मतलब कितना डिस्टेंस तक वो मूव कर सकते हैं ये भी हम बता सकते हैं। मान लो भाई हमारा यहाँ से ज़ीरो से वन गया, वेव वन हो गई, फिर थोड़ा सा करेक्ट करा और फिर ये वेव थ्री का यहाँ तक गया और फिर वेव फोर तक मार्केट आ चुका है। अब हमको प्रेडिक्ट करना वेव फाइव हमारी कितनी लंबी जाएगी, तो fibonacci tool हमारी कैसे मदद करता है वो मैं बताता हूँ। आपको क्या करना, वेव वन, वेव वन का लो और वेव थ्री का हाई ये मार्क करना और यहाँ पर डॉल ट्रू जो हमारा fibonacci का टूल यहाँ पर लगाना है, ठीक है। जब यहाँ पर आप fibonacci का टूल यहाँ पर लगा देंगे तो यहाँ पर जैसे हमने लगाया यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ से हंड्रेड, तो इस इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है आ, इसका 61.8% का यहाँ पर आप टारगेट लगा सकते हैं फोर का, मतलब इन ज़ीरो से या वन से लेके थ्री के बीच में जितना भी डिस्टेंस है उसका 61% निकाल लीजिए और यहाँ से आप फोर से टारगेट लगा दीजिए। और यहाँ पे, पे आप और सेम अब अगर आप था सिक्सटी वन का और यहाँ पर 38.2 का भी टारगेट लगा सकते हैं। सेम क्या होगा, वन का लो और थ्री का हाई का पर आप fibonacci ड्रॉ कीजिए और यहाँ पर जो इन दोनों के बीच का डिफरेंस है उसका 38.2 या 61.8 का आप निकालिए कितने पॉइंट्स बैठ रहे हैं और फिर आप टारगेट लगा दीजिए दोस्तों। ओके, उसके बाद यहाँ पर एक और यहाँ पर देख सकते हैं वेव, देखिए वही हम एग्जांपल देखते हैं, वेव वन स्टार्ट हुई, ठीक है, वेव वन ने का सॉरी यहाँ पे वेव वन आई, फिर उसके करेक्ट दिया और वेव थ्री एज यूजुअल काफ़ी लंबी हुई, फिर वेव फोर तक करेक्शन दिया। अब यहाँ पर हम यहाँ से वेट कर रहे हैं कि भाई मार्केट वेव फाइव हमारा कितना बड़ा होगा, तो हम क्या करेंगे, वेव थ्री का हाई और वेव वन का लो, इन दोनों के बीच का यहाँ हम निकालेंगे, आ, क्या निकलेंगे 61.8, जितने पॉइंट्स का डिफरेंस है उनका 61.8 करेंगे, fibonacci लगाएंगे और यहाँ से यहाँ से 61.8 का टारगेट यहाँ पर लगा देंगे दोस्तों, ठीक है। I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। हम थोड़ा सा आगे फिर चलते हैं। Keep in mind that the wave three है थ्री वॉज एक्सटेंडेड, बोल वही बोलना, अगर एक वेव एक्सटेंड होगी तो आप मत सोचिए कि पाँच भी ज़्यादा लंबी जाएगी। Secret of better trade management, तो कुछ यहाँ पर बताया गया कि भाई अगर आपको 90% यहाँ पर जो लोग हैं साइकोलॉजी ही मेन है, मैं बता रहा हूँ, साइकोलॉजी अच्छी है तो पैसा बन जाएगा आपका। Stop loss and two percent rule, हमेशा याद रखिए कि अपने कैपिटल का दो परसेंट, दो परसेंट पे ही अपने दो परसेंट के कैपिटल का ही यहाँ पर आप लॉस बुक करिए, मतलब जितना आपका कैपिटल है उसका दो परसेंट हिस्सा ही आपका स्टॉप लॉस मैनेजमेंट में होना चाहिए, ठीक है ना। अब आप सोचेंगे कि भाई हमारा तो यहाँ पर आपको दो परसेंट का रिस्क रखना अपने कैपिटल का। अब बोलेंगे भाई मान लो हमारा कैपिटल ज़्यादा नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम कैसे बड़ा पैसा बनाएंगे। दोस्तों ऐसी बात नहीं है, अगर आप छोटे कैपिटल पे भी दो परसेंट यहाँ पर अपना ये फॉर्मूला अपनाओगे तो अभी धीरे धीरे आपका कैपिटल ग्रो होगा, क्योंकि ट्रेडिंग पेशेंस का गेम है और लॉन्ग टर्म के लिए आप ट्रेडिंग करते हैं। आप एक दो महीने के लिए ट्रेड करते हैं ना तो लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट देगा। आप एक और तरीका, any better way to enjoy the trades, यहाँ पर और भी रेजिंग द स्टॉप लॉसेस, आप, हमने पिछले कुछ चैप्टर्स में डिस्कस किया था कि आपका स्टॉप लॉस का मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए, तो हमने एक तरीका बताया थ्री वे स्टॉप लॉस, तो आप वहाँ पे जाके चेक कर लीजिए। अगर आपने पार्ट वन टू थ्री देखा होगा तो उसमें आपको बताया था हमने कि आप अपना स्टॉप लॉस कैसे यहाँ पर पुट कर सकते हैं और उसको ट्रेल भी कैसे कर सकते हैं। तो रेजिंग द स्टॉप लॉस हमने आपको बताया था कि, कि एक थ्री वे स्टॉप लॉस हम कैसे प्लेस करते हैं विद ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, ये हम पीछे आपको बता चुके हैं। Follow the two percent rule and raising the stop loss increase your chance of success in trading. अगर आप दो परसेंट का रूल फॉलो करेंगे और अपने जो हमने रेजिंग द स्टॉप लॉस वाला जो मेथड आप, आपको होता है अगर उसको फॉलो करेंगे तो आपके जो ट्रेडिंग के जो चांस है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक चार्ट है, यहाँ पर मार्केट हमारा या उसके बाद करेक्ट दिया, 50 के मूविंग एवरेज को सपोर्ट लिया, 61 पे यहाँ पर इसने सपोर्ट सिक्सटी वन पॉइंट एट तक रिट्रेसमेंट दिया और यहाँ से मार्केट यहाँ पर जाने लग गया। तो यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस है, तो यहाँ पे पहले स्टॉप लॉस, जैसे ही मार्केट थोड़ा ऊपर गया उसके बाद क्या करोगे आप यहाँ पर, तो पहला टारगेट आपका ये हो गया 127 लेवल का। जैसे मार्केट इस लेवल तक पहुंचा, आप अपना जो आपका एंट्री पॉइंट है भैया आप उस पर स्टॉप लॉस लगा दो तो आपका नील बटा रिस्क हो जाएगा। अब जो आपका रिस्क था वो यहाँ पर बिल्कुल जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर वेट करना अपने पॉसिबल टारगेट्स का। तो ये तो एक झांकी है, पिछले कुछ चैप्टर्स में हमने ये सब आपको बता दिया। Develop the habit of using trading plan, तो दोस्तों सबको पता है ट्रेडिंग प्लान यहाँ पर बहुत ज़्यादा जरूरी है, बिल्कुल बनाना चाहिए। Big mistakes that may cost you a lot of money, expecting too much, ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करो। यहाँ पर जो आपको, जो आपने रूल बनाया उसको यहाँ पर बिल्कुल फिक्स रखो। अगर दो परसेंट का स्टॉप लॉस तो दो का, तीन परसेंट का टारगेट दो तीन परसेंट का, ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करो, धीरे धीरे पैसा आ जाएगा। Using Fibonacci for short term move, दोस्तों पाँच मिनट या पंद्रह मिनट के चार्ट पर fibonacci tool लगाओगे तो फ़ायदा होगा, मैं फ़ायदा कमाता हूं, बट यहाँ पर इनएक्यूरेट मूव्स में आप ट्रैप हो सकते हैं। बेटर है कि आप वन आवर या थर्टी मिनट्स के पे आप यहाँ पर fibonacci लगाओ। अगर आपको शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी करनी है, अगर इंट्राडे भी करना है तो कम से कम तीस मिनट पे तो लगाना ही लगाना दोस्तों। Inconsistent the high swing and high low, दोस्तों यहाँ पर तरीका बहुत ज़रूरी है कि आप fibonacci ड्रॉ कैसे कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको एक परफेक्ट तरीका बताता हूँ। यहाँ पर बहुत से लोग क्या करें, स्विंग हाई की विक ले लेंगे, तो विक तो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल विक का टॉप लेना है, बट गलती लोग क्या करते हैं, बॉडी ले लेते हैं, यहाँ इस विक को अवॉइड कर देते हैं। नहीं, आपको ऐसा नहीं करना है, मैं आपको सही तरीका बताता हूँ। बिल्कुल विक की बिल्कुल हाई लेनी है, विक, विक का बिल्कुल टॉप लेना है और नीचे भी विक ही लेनी है भाई। यूं नहीं है कि आपने विक ऊपर ली नीचे आपने बॉडी ले ली, उससे क्या होगा आपको लेवल एग्जैक्ट लेवल यहाँ पर मिलेंगे। तो बिल्कुल विक का स्विंग हाई और स्विंग लो लेना है, really hold on Fibonacci tool. अब यहाँ पर powerful Fibonacci tool in real trades, कुछ रियल ट्रेड्स देख लेते हैं जहां पर हमने, जहां पे fibonacci काम किया है। जैसे दोस्तों यहाँ से ए से बी करेक्ट हुआ, कहाँ तक फिफ्टी फिफ्टी लेवल, फिफ्टी के रिट्रेसमेंट लेवल तक, उसका देखिए मार्केट मूव, ठीक है, फिफ्टी के मूविंग एवरेज वाला मेथड यहाँ पर इन्होंने यूज़ किया, ठीक है। उसके बाद कुछ और चार्ट्स हम देख लेते हैं, एक और स्ट्रॉन्ग वॉलेटिलिटी। उसके बाद देखिए मार्केट यहाँ से फिफ्टी के लेवल के बाद देखिए हमारा वन सिक्सटी वन वाला जो मेथड हमने बताया था जीरो से वन वाला, यहाँ पर बिल्कुल काम कर गया दोस्तों। उसके बाद एक और यहाँ पर देखिए मार्केट ज़ीरो रिट्रेसमेंट किया 78.6 लेवल तक, उसके बाद market up down up down, और जैसे यहाँ पे ये भी हमने एक तरीका पिछले चैप्टर्स में आपको बताया था, जैसे ब्रेकआउट ऑफ मार्केट में आप एंट्री ले सकते हैं, टारगेट आपका 161 के लेवल का भी हो सकता है दोस्तों। थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं, फिर एक और सेम ट्रेड है और इसमें एलियट वेव का दिखाया गया, वेव वन वेव टू करेक्ट हुई 78 लेवल तक। उसके बाद देखिए वेव थ्री एक्सटेंडेड वेव, धीरे धीरे वेव फोर ने एक और करेक्शन दिया और वेव फोर ये बनी, फिर भी लेवल का ब्रेक नहीं, उसके बाद मार्केट हमारा बूम, ठीक है। तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है। उसके बाद थोड़ा सा आगे चलते हैं, तो ये कुछ हमने चार्ट्स यहाँ पर दिया और देखिए आपके सामने है बुक हमारी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है दोस्तों। मैं फिर बोलूँगा वेव थ्योरी के बारे में जाना तो कमेंट करना बहुत अच्छे से, मेरे पास बहुत अच्छा कंटेंट इसका पड़ा हुआ है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी और ये Book summary अच्छी लगी लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। चलो बाय दोस्तों।